नमस्कार, मैं हूं देव जांगिड़ और IDEAL Classes Bhadra में आपका स्वागत है। दोस्तों, 2nd grade शिक्षक भर्ती 2018 के जो विकल्प पत्र भरे जा रहे हैं उसके बाद में मण्डल आवंटन की प्रक्रिया एक तरह से स्टार्ट हो चुकी है। तो उस पे आपने एक देखा होगा, आज व्हाट्सएप पे एक घूम रहा है कि एक स्क्रीनशॉट है जो फर्स्ट इंडिया न्यूज़ राजस्थान का और जी राजस्थान का, कि इस पे रोक लग गई है। और मुझे लगता है कि काफ़ी सारे दोस्त इसको लेके चिंतित हैं, नेगेटिव हो चुके हैं कि क्या हो गया है, अब क्या होगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये कह दूं कि आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, नथिंग रॉन्ग इन दिस। तो आपको बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। दूसरी चीज़ आपको मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं आपको वीडियोज़ थोड़े से आज डिले करके आ रहे हैं। आपको पता है रिजल्ट का वीडियो था, थोड़ा डिले आया, ये वाला वीडियो भी थोड़ा सा लेट डाल पा रहा हूँ क्योंकि मैं अपने आशियाने से बाहर हूँ आज, तो थोड़ा सा मेरे लिए टाइम सूटेबल मिल नहीं पाता है। और बीच में बीच में जैसे जैसे टाइम मैनेज कर पाता हूँ थोड़ा सा, उस टाइम आपके लिए जो जितनी सेवा कर पा रहा हूँ वो करने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों, इसको बहुत आसान शब्दों में समझते हैं क्या है टॉपिक और क्या ये स्टे है, क्या इसका असर होगा, पूरा का पूरा मुद्दा। बट इससे पहले हमेशा की तरह अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, पास में बने हुए bell icon को दबा के ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करें ताकि जब भी नेक्स्ट वीडियो आए तो आपके फ़ोन में डायरेक्टली नोटिफिकेशन आ जाए। सिंपल है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अब आप कहेंगे सर इसमें अच्छा क्या लगेगा? अच्छा आपको मेरा एक्सप्लेनेशन लग सकता है और मुझे नहीं लगता कि वीडियो की जो न्यूज़ है वो आपको अच्छी लगेगी, राइट। इसके अलावा जितने मैंने चीज़ें कवर करी है उसके अलावा कोई आपके सवाल बच जाते हैं तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं। और एक चीज़ मैंने यहाँ पे ऐड करी है कि जब आपका मण्डल आवंटन हो जाएगा उसके बाद में आपको अपने स्कूल देखने होते हैं, तो आप शालादर्पण पे अपने खाली स्कूल कौन से सब्जेक्ट के कौन से जगह पे स्कूल खाली है, वैकेंसी खाली है, ये आप इस वीडियो के तहत देख सकते हैं। ये आपको चैनल पे मिल जाएगा और इसका लिंक आपको comment box में मिल जाएगा। बात करते हैं आज के वीडियो की। तो सबसे पहले आप यहाँ देखें, वीरेंद्र सिंह सन ऑफ श्री नरपत सिंह और वर्सेस स्टेट ऑफ राजस्थान, ये रिट पिटीशन नंबर है seven one eight one twenty twenty. इसके साथ में ही एक और जुड़ी हुई है महेंद्र कुमार चतुर्वेदी सन ऑफ श्री ओम प्रकाश चतुर्वेदी, यहाँ देखेंगे आप तो। और ये वाली भी रिट नंबर 6986 है। और इसके अलावा और भी बहुत सारी रिट लिस्ट में लगी हुई है, कई सारी अटैच करी हुई हैं। अब आते हैं इसका जो कंटेंट था उस पर। ये विज्ञान शाह एंड राणा राम चौधरी, ये सब इनके पिटिशनर के वकील हैं, उसके बाद रिस्पोंडेंट हैं। यहाँ देखें आप, 21 तारीख का है। Counsel for the petitioner submitted that the petitioner belonged to ex-serviceman category and they applied for the post of senior teacher in various subjects and participated in the selection procedure process.
कह रहे हैं कि जो याचिकाकर्ता है वो एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और इन्होंने जो वरिष्ठ अध्यापक भर्ती है अलग अलग सब्जेक्ट की उसमें आ, उसके अंदर इन्होंने अप्लाई किया है और जो चयन प्रक्रिया है उसके अंदर इन्होंने शामिल हुई है, पार्टिसिपेट के शामिल हुए हैं। However the result have has been withheld by RPSC without any reason, लेकिन बिना किसी कारण के RPSC ने इनका रिजल्ट है वो रोक दिया गया है। Counsel further submitted that now the counseling process for the selected candidate has been started for the post of senior teacher in the various subjects as per the merits come preference, and if the counseling process is not stopped then the petitioner would be deprived of appointment as per the merit of and choice. कहते हैं कि काउंसलर ने और आगे ये बताया है कि जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है कैंडिडेट का, जो सीनियर टीचर के लिए होना है अलग अलग सब्जेक्ट के लिए, और वो किस बेस पे हो रहा है, उनके मेरिट और प्रेफरेंस के बेस पे हो रहा है। और ये प्रोसेस अगर रुकता नहीं है तो इसमें जो पेटिशनर है, जो याचिका करता है, वो अपने इस अधिकार से वंचित हो जाता है कि उसको भी अपॉइंटमेंट मिले उसके मेरिट और चॉइस के हिसाब से। तो यहाँ पे आप एक चीज़ बहुत अच्छे से समझें कि ये जो अधिकार है ये पेटिशनर का, उसके मेरिट और प्रेफरेंस के हिसाब से उनको जो चॉइस मिलनी चाहिए, ये अधिकार सबका है। जो पहले से फॉर्म भर चुके हैं उनका भी है, जिनके सामने पी लगा हुआ था उनका रिजल्ट लेट आया उनका भी है, अभी भी शायद कुछ बंदे पी वाले होंगे उनका भी है, और एक्स सर्विसमैन कैटेगरी का भी है। तो इसमें आपको किसी उल जुलूल हरकतें करने की, उल जुलूल कमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। मैंने पहले ही बोला है कि आप एक सज्जन टीचर बनने जा रहे हैं तो आप थोड़ा कमेंट को भी शालीनता से रखें, थोड़ा मर्यादा अच्छी रखें। उसके बाद में अगला क्या है, counsel appearing for on behalf of RPSC submitted that earlier due to technical error and the result could not be declared and now the RPSC undertakes to declare the result within a period of three days. जो RPSC के बिहाफ में जो काउंसिल अपेयर किए हैं उन्होंने कहा है कि पहले जो रिजल्ट जारी नहीं हुए थे वो किसी तकनीकी कारणों की वजह से, टेक्निकल एरर की वजह से हुआ है। और अभी RPSC इस बात का वचन देता है, अंडरटेक वचन देता है कि within period of three days, सिर्फ तीन दिन में बाकी बचे हुए रिजल्ट हैं वो जारी हो जाएंगे। तो यहाँ पे जितने लोग जिनका प्रॉब्लम चल रहा है, रिजल्ट जारी नहीं हुए हैं, like ex serviceman and some P जिनके जो प्रोविजन लगा हुआ था आगे, उनके लिए ये यहाँ से एक गुड न्यूज़ है कि अभी रिजल्ट जारी होने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, जल्दी रिजल्ट जारी हो जाएंगे। बात करते हैं अगले पैरा की। Learned additional advocate general submitted, additional advocate general ने गवर्नमेंट का पक्ष रख रहे हैं, इन्होंने क्या सबमिट किया है, the process of counselling is going on and the same may not be stopped. ये कहते हैं कि जो, जो प्रक्रिया चल रही है काउंसलिंग की वो अभी चालू है और इसको रोका नहीं जा सकता है। इन्होंने अपना पक्ष रखा है कि रोक नहीं सकते। उसके बाद जज साहब का आता है यहाँ पे कि heard counsel for the parties, सारे पार्टीज के जो काउंसिल है उनकी बातें सुनी गई। And peruse the record, peruse the record का मतलब होता है कि पूरे के पूरे जो रिकॉर्ड है उसको अच्छी तरह से समझ के देखना, समझ लेना।
In the considered view, ये पूरा का पूरा देखने के बाद ongoing counselling process of appointment to be stopped, ये पूरा देखने के बाद उनके, उन्होंने ये समझा है और ये इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि जो काउंसलिंग प्रोसेस है अपॉइंटमेंट के लिए उसको रोका जाए। For the, for the reason that the result of the petitioner have not been declared by RPSC for the, for which the petitioner are not at fault. क्यों ऐसा किया गया उन्होंने? क्योंकि इसमें the counselling process of appointment to be stop the reason that result of the petitioner. क्यों रोका जाए? क्योंकि जो पेटिशनर है, जो याचिका करता है, उनका परिणाम रोका गया है RPSC के द्वारा। उसमें RPSC का दोष हो सकता है लेकिन पेटिशनर का कोई दोष नहीं है, नॉट एट फॉल्ट। इसके बाद में इनो, ये वजह देते हुए इन्होंने इसको रोकने के लिए कहा है। अब और आगे देखें, जो पॉजिटिव न्यूज आती है यहाँ से देखेंगे आप। In view of the matter of the process, process of the counselling started by the director secondary education respondent number 3 for the allotment of range for the post of senior teacher in pursuance to advertisement number dated this man stayed. ये जो एडवर्टाइजमेंट था नो, इसी के तहत हमने सब पूरे फॉर्म भरे हैं, सब कुछ किया है, और जो प्रोसेस चल रहा है उसको अभी के लिए स्टे दे दिया जाए, उस पर रोका, रोकावट लग जाती है, स्थगित, स्थगन मिल जाता है इस पर। आगे ये छोटी सी लाइन है लेकिन इसका महत्व समझिएगा आप। लिस्ट ऑन 27 जुलाई, इस दोबारा इस पूरे केस को 27 जुलाई को लिस्ट कर दिया जाए। अब यहाँ पे ऊपर वाले पैरा में क्या लिखा था कि RPSC कह रही है कि 3 दिन में रिजल्ट जारी हो जाएगा। डिमांड क्या थी? पिछले 3 दिनों से वहाँ पे एक्स सर्विसमैन अपनी जायज़ मांग के लिए खड़े हैं, वो ये थी कि हमारा रिजल्ट जारी करो, हमारे साथियों के हो गए, उनके मंडल तक भर लिए गए, हमें क्यों नहीं कर रहे हो? तो इस पे क्लियर हो गया है। उसके साथ साथ एक और पिटीशन लगी हुई थी लल्लू राम की, उसको भी आज उस पर फैसला आ गया है। उसमें जो एक्स सर्विसमैन कैटेगरी एसएसटी पे जो स्टे लगा हुआ था वो स्टे हट चुका है, लेकिन मैंने यहाँ पे उसका स्क्रीन ये जो डॉक्यूमेंट शेयर इसलिए नहीं कर पा रहा हूँ कि उसका एक्चुअल डॉक्यूमेंट अभी तक साइट पे मुझे मिला नहीं था, राइट। तो वो स्टे हट गया है। तो अब किसी तरह की कोई टेक्निकल एरर इसमें नहीं है कि इसमें, इस तरह का कोई जो प्रोसेस है उसमें आए। अब अगला क्या होगा? आपका सवाल आएगा कि ये सब होने के बाद अगला क्या होगा। तो 27 तारीख को ये लिस्ट होना है, उससे पहले रिजल्ट आ जाएँगे, लेकिन सिर्फ मुद्दा ये था कि 23 तारीख को डेट ख़त्म हो रही थी, तो 23 जुलाई की जो डेट थी ये डेट थोड़ी एक्सटेंड होगी। उसके बाद जितने रिजल्ट जारी हो जाएँगे एक्स सर्विसमैन और बाकी पी वाले बंदे, वो सारे के सारे इसमें शामिल हो जाएँगे। एक बार डेट एक्सटेंड होने की बात हो रही है, एक बार डेट एक्सटेंड और होने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि तब तक यहाँ पे ये लोग शामिल नहीं हो पाएँगे। जैसे अगली बार वाला भले ये 6 दिन का 7 दिन का जितना भी स्लॉट दिया जाए, उसमें सब लोग अपने विकल्प भर चुके होंगे। उसके बाद में आपके विकल्प जब उनके पास पहुँच जाते हैं तो नेक्स्ट प्रोसेस उनको वैसे ही करना है जैसे उन्होंने जून में अपना कैलेंडर जारी किया था। सिर्फ तारीखें चेंज होंगी, यानी कि बचा हुआ प्रोसेस अगस्त के महीने में कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद में चयन प्रक्रिया में और मंडल अलॉटमेंट में और आपको पद स्थापना में कोई तकलीफ नहीं आने वाली है। तो ये आप क्लियर समझ लीजिए, कोई तकलीफ नहीं है।
इसमें एक छोटी सी चीज़ मैं ऐड करना चाहता हूँ, मुझे लगता है कि शायद ऐड कर देना चाहिए। वैसे तो हो सकता है आप लोग इस इस चीज़ को सुन के काफ़ी लोग दुखी हों कि आप हमेशा नेगेटिव क्यों बोलते हो। दोस्तों, मैं आपको नेगेटिव बिल्कुल नहीं करना चाहता, लेकिन थोड़ी सी बात ये इसलिए कहना चाह रहा हूँ कि इसमें एक टेक्निकल एरर थोड़ी सी जिस तरह की कोशिशें हो रही हैं, कुछ ऊपर जो मैंने आपके पिटिशनर्स के नाम दिखाए हैं उनमें से कुछ पिटिशंस ऐसी भी हैं जो इस चीज़ को थोड़ा सा और लंबा करना चाहती हैं। ये आप समझ सकते हैं मैं किसके बारे में कह रहा हूँ, कौन इनको लंबा करना चाहते हैं। तो ये थोड़ा सा इसमें मोड़ एक और आ सकता है, इसकी थोड़ी पॉसिबिलिटी है यहाँ पे। और ये आपको मैं एडवांस में इसलिए बता रहा हूँ कि आप बिल्कुल भी इसके लिए एकदम रेडी ना हो जाएं कि एक और जर्क अगर लग गया तो हम टूट जाएंगे। आपको टूटना नहीं है, इस टाइम पे आपको बिल्कुल फ्लेक्सिबल रहना है, क्योंकि आपने दो साल तक वेट कर लिया है और अब घड़ी आ चुकी है फैसले की, अब घड़ी आ चुकी है आपकी ज्वाइनिंग की। सो नथिंग रॉन्ग, एकदम पॉजिटिव रहिए, अपने आप को एकदम शांत रखिए और अपनी मैच्योरिटी को और अच्छा करते चलिए, ताकि वो मुझे आपके कमेंट्स से दिखना चाहिए कि yes, teachers are getting very very mature nowadays, right. तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा ज़रूर लगा होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। God bless you all. Thank you. जय हिंद एंड जय भारत।